सभी मित्रों को नमस्कार करता हूँ, सभी मित्रों का अभिवादन है। मित्रों, मेरी कविता पिता की सीख, इसके दस भाग पहले प्रसारित हो चुके हैं, आज ग्यारहवां भाग लेकर के मैं आपके सामने आया हूँ। इस कविता को मैंने अपने पूज्य पिताजी को समर्पित किया है। कविता को लिखते समय मैं अपने पिता को महसूस करता रहा। कविता में मैंने प्रयास किया है यह वर्णन करने का कि मैंने अपने पिता से क्या-क्या सीखा है, कौन-कौन से गुण जो मुझे विरासत में मिले हैं अपने पिता से। तो प्रस्तुत है पिता की सीख भाग ग्यारह। हमने सीखा है पिता से तसल्ली और सब्र रखना, हमने सीखा है पिता से तसल्ली और सब्र रखना। समय बड़ा बलवान होता, तुम समय की कद्र करना। समय बड़ा बलवान होता, तुम समय की कद्र करना। इच्छाएं नीचा दिखाती, इच्छाओं का कब्र करना। मित्रों, मैंने यहाँ कब्र करने से मतलब है इच्छाओं को दमन करना, इच्छाओं को मारना, क्योंकि इच्छाएं जो हैं वो गलत रास्ते पे ले जाती हैं, आदमी को नीचा दिखाती हैं। इच्छाएं नीचा दिखाती, इच्छाओं को कब्र करना। इच्छाएं जिसकी बड़ी, संतुष्टि वो पाता नहीं है। हमने सीखा है पिता से, श्रम करें और जीत लें जग। हमने सीखा है पिता से, श्रम करें और जीत ले जग। श्रम किया बेकार जग में, यूं कभी जाता नहीं है। हमने सीखा है पिता से। मित्रों, कैसी लगी आपको कविता? कमेंट करके बताएं। यदि अच्छी लगी हो तो कविता को लाइक शेयर कर देना, हो सके मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं इसके अगले भाग में, तब तक के लिए बहुत बहुत आभार आपका।